Hello everyone, welcome to my channel CAIIB with ASHOK. तो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे इस चैनल पर स्वागत है। Thank you friends जो है, thank you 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 thank you, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को, जिन लोगों ने मतलब CAIIB एक ही अटैम्प्ट में या इस बार दिसंबर 2020 के एग्ज़ाम में क्लियर कर दिया है, उनको लाख लाख बधाइयाँ हमारी तरफ से। Many many CONGRATULATIONS to you और thank you so much friends मेरे इस चैनल पर इतना विश्वास दिखाने के लिए। काफ़ी लोगों ने देखिए मेहनत आपने की है, इसमें कोई डाउट नहीं है। मैंने सिर्फ आपको एक अच्छा गाइडेंस प्रोवाइड किया है, फिर भी आप अपनी सफलता का श्रेय मुझे देते हैं तो उसके लिए बहुत बहुत दिल से धन्यवाद है। इसीलिए मैंने ये many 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 times many times infinity times जो है thank you बोलता हूँ मैं आपको। <laughs> Thank you so much friends जो है हाथ जोड़ करके आप सभी को स्वागत अभिनंदन जो भी कर सकता हूँ मैं, thank you so much again. ठीक है फ्रेंड्स, तो जिन्होंने दिसंबर में एग्ज़ाम पास कर लिया है उनको फिर से एक बार बधाइयाँ ढेर सारी। लिस्ट बहुत बड़ी है, आ, नंबर भी अच्छे खासे मिले हैं लोगों को। कुछ जो ख़ास लोग हैं उनके नंबर मैं बताता हूँ। अमरेश सर हैं हमारे 78, 78 और 80 है। ये ABM, ये BFM और ये रिटेल का मार्क्स है। सत्यप्रकाश जी हैं 79, सॉरी 78 है, 50 है, 79 है सर के। ये सत्यप्रकाश जी का नंबर है। हमारे विनोद जी का नंबर है 55, 56 और इसमें स्कोर किया है सर ने 44, तो एक नंबर से रह गए हैं। और विनोद जी ही अकेले नहीं हैं ऐसे जो सिर्फ एक नंबर से, अगर मतलब सिर्फ एक नंबर यहाँ ना 45 आ गए होते, काफ़ी लोग ऐसे हैं तो इधर इतना ज़्यादा मार्जिन स्कोर किया हुआ था कि वो तुरंत ही जो है पास हो जाते इसमें भी। लेकिन अब एक पेपर उनका रिटेल वाला रह गया है फ्रेंड्स। ठीक है, तो और भी बहुत लोग हैं, देवेंद्र सर हैं, विनी मैम हैं, राजा सर हैं, there are many. और अपने मेरे ख्याल से छप्पन छप्पन और चौवन के स्कोर के साथ में अमन सर हैं। There are many, the list is very huge. मैं कुछ खास ही लोगों के नाम ले रहा हूँ, मैंने पहले भी बताया है उनके नाम हम इसलिए लेते हैं क्योंकि आ, मैं अकेला नहीं इस चैनल को चलाता हूँ, वो भी मेरे आ, बहुत बड़े सहयोगी हैं, तो उनका नाम लेना यहाँ पर मुझे बनता भी है। और जिनके मैं नाम नहीं ले पा रहा हूँ फ्रेंड्स, मेरे दोस्त हैं, मेरे फ्रेंड हैं, जैसे अंकुर सर हैं, उनका नाम कभी नहीं ले पाया हूँ, तो अंकुर सर ने भी अच्छा प्रयास किया, अब उनका सिर्फ जो है BFM पेंडिंग रह जाता है। यदि नहीं नाम ले रहा हूँ तो दिल में आप मेरे हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। आपका <laughs> नाम मैं नहीं ले रहा हूँ, फिर भी आप मेरे दिल में हैं, आप सभी के लिए मेरे दिल में एक विशेष जगह है। तो अच्छे स्कोर किए हुए हैं दो पेपर में। काफ़ी सारे लोग हैं, ऐसी सिचुएशन आई ना जिन्होंने बहुत अच्छा स्कोर दो पेपर में किया, लेकिन उनका बीएफएम जो है एक नंबर या दो नंबर से रह गया है। या फिर कई लोगों के साथ में ये किसी के साथ एबीएम में ऐसा हुआ है, किसी के साथ ऑप्शनल में ऐसा हुआ है। मतलब स्कोर ऐसे हैं, चौंसठ, सिक्सटी सेवन और यहाँ पे फोर्टी टू। मतलब सीरियसली अब सोचिए आपकी मार्जिन देख रहे हैं यहाँ पे, बस केवल ना तीन नंबर यहाँ मिल जाए, दो नंबर यहाँ मिल जाते, जैसे तैंतालीस होता है, जिसके चौवालीस हैं। बहुत ही वो लगता है, अजीब लगता है कि मतलब सिर्फ एक नंबर से अगर होते तो ये सारा मार्जिन जोड़ के इतना होता कि 160 हो जाता, जोड़ करके अभी भी जो है 155 हो रहा है, पर एक नंबर की वजह से रह गए हैं। तो वैसे फ्रेंड्स को मैं कहूँगा कि जो है धैर्य रखें आप लोग लोग जो हैं। और खुशी का भी एक कारण है फ्रेंड्स कि अब आपको ना अगले दो पेपर नहीं देने हैं भाई, वो यहाँ पर धैर्य सबसे ज़रूरी है और दो पेपर आपको नहीं देने, इस बात की खुशी भी होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि सोचिए अब आप ना कि जैसे आपने छप्पन स्कोर किया, साठ स्कोर किया और मान लीजिए इसमें चौवालीस आ गए हैं, तो अब अब सोचिए कि यही मार्क्स आपके अगर मतलब आपने अच्छे से लर्न ना किया होता, अच्छे से स्टडी ना की होती और ये मार्क्स आपके सोचिए अड़तालीस होते और ये उनचास होते और ये चौवालीस होते, है ना, या ये पचास हो जाते और ये अड़तालीस और चौवालीस होते, तो उस केस में क्या होता? अब आपका ये भी पेपर फंसता, ये भी पेपर फंसता। तो एक पॉजिटिव नोट में अगर आप देखो तो हम ये कह सकते हैं ना कि भाई हमारे दो पेपर ऑलरेडी क्लियर हैं, now all I have to do is to focus on B F M or retail or A B M, किसी एक पेपर पर फोकस करना है फ्रेंड्स। तो देखिए दो पेपर का अगर बोझ टल गया है तो एक पेपर पर फोकस करना कोई बहुत ज़्यादा बड़ा टास्क नहीं रह जाता है फ्रेंड्स। और I am hundred percent sure कि मतलब देखिए ए बी एम में मैंने सी मॉड्यूल नहीं पढ़ाया, बी एफ एम में भी मैंने सी मॉड्यूल नहीं पढ़ाया है, उसके बावजूद भी फ्रेंड्स काफ़ी सारे लोगों के ऐसे कमेंट हैं कि हमने सिर्फ आपके जितने वीडियोज़ हैं वही देखे, मैंने बुक नहीं परचेज़ की। कई लोगों ने बुक परचेज़ की है, वो नई की नई रखी है। <laughs> एक, एक, एक सर का कमेंट आया था कि फ्रेंड्स मेरे पास एकदम नई बुक है, अगर चाहो तो 90% पे ओ एल एक्स पे अवेलेबल करवा दूंगा। तो आपस में अगर आप चाहो तो टेलीग्राम ग्रुप में आप देख लो, काफ़ी सारे नए लोग हैं जिनके, जिनको बुक की नीड है, अगर आप चाहो तो दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अब अगर आपने पास कर लिया है तो अब आपको उसकी ज़रूरत नहीं है। रखना चाहते हैं तो वो आपकी मर्जी है, मैं बस केवल एक सजेशन दे रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ पर कोई मार्केट की बात कर रहा हूँ फ्रेंड्स, सिर्फ एक सजेशन है, एज ए फ्रेंड बता रहा हूँ आपको, ठीक है। तो अब सी मॉड्यूल मैंने नहीं करवाया था, फिर भी जो पासिंग स्कोर है मतलब sixty was normal, sixty normal था। बी एफ एम का पेपर इतना ट्रिकी था, इतना ट्रिकी पेपर बनाया था उन्होंने ना, उसके बावजूद भी जिन्होंने ना पचास प्लस स्कोर किया है, मतलब वो कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझे हुए हैं फ्रेंड्स, ओके। अब बी एफ एम के पेपर को देख करके ना मैं जो यहाँ पर एक बात कहूँगा ना कि क्या है कि देखिए 2019 में जो पेपर आया था ना वो न्यूमेरिकल बेस्ड था बी एफ एम का, अभी 2020 में जो पेपर आया है ये थियरी बेस्ड है पूरी तरह से। तो हम ये सर्टन नहीं कर सकते कि 2021 का जो जून का पेपर होगा वो न्यूमेरिकल बेस्ड होगा या थियरी होगा, या इस बार वो 50-50 खेलेंगे, है ना, कुछ कह नहीं सकते यहाँ पर। तो मेरा जो कंसर्न है वो ये है कि आप ना ना तो न्यूमेरिकल को ही हल्के में लीजिए और ना ही थियरी को ही हल्के में लीजिए, ठीक है। थियरी में मेरे कुछ चैप्टर्स में मैंने थियरी थोड़ा सा कम की थी, मुझे लगा था कि पेपर में बात बनेगी, लेकिन अब थोड़े से लेक्चर और बढ़ाने पड़ेंगे और थियरी मैं अच्छे से कवरअप करवाने की कोशिश करूँगा, क्योंकि न्यूमेरिकल लगभग करवा दिए हैं, थियरी अच्छे से करवा दूंगा ताकि अगर क्वेश्चन पेपर कैसा भी डिजाइन हो आप आंसर कर सको। मैंने एक दो एबीएम के टेस्ट भी जो है बनाए थे फ्रेंड्स, जो है एबीएम के दो टेस्ट बनाए थे, तो उसमें लोगों ने ये कमेंट किया था कि सर ये पेपर का लेवल ना बहुत सिंपल है, लेकिन तो इतना सरल आता है। तो नहीं फ्रेंड्स, उतना क्वेश्चन सरल नहीं आता है, लेकिन फिर भी आप देखो कि अगर मेरे पेपर में अगर आप सौ क्वेश्चन है और उसमें जो है अस्सी स्कोर कर रहे हो, तो पेपर का लेवल जब टफ होता है तो आप सौ में से साठ स्कोर कर ले जाते हो फ्रेंड्स। कॉन्सेप्ट वही है, बस आपको एलिमिनेशन और ये सारी टेक्निक यूज करके आगे बढ़ना होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ तक मेरा जो व्यू था वो ये है। काफ़ी सारे लोग हैं जो नए हैं या पुराने भी हैं, टेलीग्राम पर जुड़े हुए हैं, वो पूछते हैं सर कि आपके कोर्स की फ़ीस क्या है, कैसे ज्वाइन करें। तो फ्रेंड्स देखिए, कोर्स की कोई फ़ीस नहीं है। पहली बात ये, जीरो बैलेंस है, कोई पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, अब एक बात और कि फ्रेंड्स मेरा टेलीग्राम पर भी एक चैनल है जिसमें सभी लोग अपने क्वेश्चन पोस्ट करते हैं और उसके आंसर कोई ना कोई सर आंसर करते हैं, नॉर्मली मैं नहीं कर पाता हूँ, ठीक है, पर they will do that, ठीक है। और यूट्यूब पर मेरा चैनल है जिसको आप करंटली अभी देख रहे हैं, CAIIB with Ashok, जिसको अभी आप लोगों ने बहुत ज़्यादा ऊंचाई पर पहुंचा दिया है। यूट्यूब मतलब लोगों ने जहां हो पा रहा है शेयर कर रहे हैं, अपना फेसबुक पर शेयर किया हुआ है लोगों ने, अपने स्टेटस में डाला हुआ है, है ना, व्हाट्सएप के स्टेटस में, फेसबुक पे, अपना जो कमेंट सेक्शन है कई सारे चैनलों के, उसमें <laughs> उसमें भी आप लोग शेयर करें। तो thank you so much friends, वो करने के लिए thank you so much. आप मेरे मेरे चैनल को बहुत आगे ले जा रहे हैं, इसके लिए मैं आपसे आपको सबका दिल से आभारी हूँ। तो कोर्स की फ़ीस कुछ नहीं है फ्रेंड्स, हर वीडियो फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप देखो, कोई दिक्कत नहीं है। फिर कई लोगों का क्वेश्चन ये आता है कि जब फ्री है तो आप ये अपना अकाउंट नंबर और गूगल पे और फ़ोन पे का अकाउंट नंबर क्यों शेयर करते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो उसका भी जवाब मैं आपको देता हूँ। फ्रेंड्स ये इसलिए है ना कि आप भी बैंकर हो, मैं भी बैंकर हूँ, आपको पढ़ने के लिए टाइम नहीं निकल पाता है और मुझे पढ़ाना होता है, नोट्स बनाने होते हैं, लेक्चर समझाना होता है, हर चीज़ की तैयारी करनी पड़ती है। एक लेक्चर लाने के लिए मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ती है। क्यों ऐसा क्यों होता है, मुझे मेहनत ज़्यादा क्यों करनी पड़ती है? देखिए, सिंपल बुक रीडिंग नहीं करनी है कि वहीं पढ़ूँ और वहीं खुद समझूँ और आपको समझा दूँ, I can't do that ना। मुझे क्या होता है, मुझे आपको बेस से ले चल के और लास्ट तक ले जाना होता है। तो उसके चक्कर में मुझे ना सिर्फ आपकी मैकमिलन बुक ही पर्याप्त नहीं होती है, मुझे गूगल का भी यूज करना पड़ता है, अदर रिसोर्सेज, अदर बुक्स को भी प्रेफर करना पड़ता है। तो इस वजह से क्या है कि वो पूरा मटेरियल कलेक्ट करके एक लेक्चर बनाने ना मुझे रिलेटिवली ज़्यादा टाइम लग जाता है फ्रेंड्स। ओके, तो इस हार्ड वर्क के बदले में अगर आप चाहो तो महीने के दो सौ रुपये, अगर आप चाहो तो, मैं यहाँ पर फिर से कह रहा हूँ कि कोर्स फिर फ्री ऑफ कास्ट है, आपको पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपका दिल करता है, आपको लगता है कि नहीं आप मेरे चैनल से लर्न कर रहे हो, तो दो सौ रुपये अगर आप चाहो तो वॉलंटरली अपने मन से हर महीने दो सौ रुपये आप अगर भेजना चाहो तो भेज सकते हो। नहीं भेजना चाहते हो तो ऐसा कोई मेरे पास डेटाबेस नहीं है कि आपने मेरा वीडियो देखा है और आपने नहीं दिया है, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, अगर आप देना चाहते हैं, आपकी अपनी इच्छा है, अपनी बिल पावर पर है, आप चाहते हैं तो शेयर पैसे दीजिए, नहीं चाहते तो नहीं दीजिए। कोर्स की फ़ीस कुछ नहीं है, अकाउंट नंबर इसीलिए शेयर करता हूँ, अगर आप चाहें तो दो सौ रुपये मेरे खाते में डाल सकते हैं। ठीक है, अब कई लोगों के ये क्वेश्चन है कि सर आप रिटेल पढ़ाएंगे, तो बिल्कुल फ्रेंड्स रिटेल में पढ़ाऊँगा।
इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। रिटेल मैं आपको पढ़ा दूंगा। फिर will you be covering remaining of A B M और बी एफ एम के मॉड्यूल्स ही बचे हुए हैं, और कुछ अभी और कुछ भी मटेरियल काफ़ी चीज़ें बची हुई हैं, केस स्टडी आपकी और क्या नाम है अपना एम सी क्यूज वगैरह भी करवाने हैं। तो फ्रेंड्स सब कुछ करवा दूंगा, टेंशन ना लें। इस बार के एग्जाम में जब आप जून में एग्जाम में बैठोगे तो हंड्रेड परसेंट जो है मैं कोशिश करूंगा कि A B M, B F M और रिटेल का आप हंड्रेड हंड्रेड परसेंट पूरा टॉपिक सिलेबस पढ़ करके जाइए। और एक मॉड्यूल नहीं पढ़ाया था तब हमारा जो पासिंग स्कोर था ए बी एम में मतलब सेवेंटी वाज ईजी, सत्तर नंबर की बात सिंपली कर रहे थे लोग। बी एफ एम में पचपन नंबर तक ठीक था, उसके बाद में फिर दिक्कत होनी शुरू हुई थी, ठीक है। तो इस बार हम स्टैंडर्ड सेट करेंगे, अगर मतलब पेपर का लेवल यही रहता है तो कोशिश करेंगे एट्टी प्लस स्कोर करवाने का आप सभी को। मैं मतलब एज ए पॉजिटिव नोट ले रहा हूँ ना। अब आप सोचिए कि अगर मैं आपको अस्सी प्लस का टारगेट ले रहा हूँ तो फिर आपको तो सिर्फ इतना ही चाहिए ना, ये इसमें लाने में कितनी बड़ी डिफ़िकल्टी है। अगर मैं आपको तीस नंबर का मार्जिन देने की कोशिश कर रहा हूँ तो आपको फिर ये पॉजिटिव होना चाहिए कि नहीं, अगर सर अस्सी के लिए कह रहे हैं तो मैं पचास तो ज़रूर से ज़रूर ले आऊँगा, ठीक है। तो रिटेल भी कवर हो जाएगा friends, A B M B F M भी मैं कवर कर दूंगा। फिर only B F M pending, all three papers pending है ना। कुछ लोगों के बी एफ एम पेंडिंग है, कुछ लोगों के तीनों पेपर पेंडिंग है, कुछ लोगों का ए बी एम पेंडिंग है, कुछ लोगों का केवल रिटेल पेंडिंग है, ठीक है। तो अगर पेंडिंग है तो अब पूछते हैं कि सर अब मुझे क्या करना चाहिए। तो फ्रेंड्स देखो, मैं दो ऑप्शंस देता हूँ यहाँ पर, दो ऑप्शन हैं। या तो आप अभी से पढ़िए, ठीक है। अब अभी से पढ़ने के लिए मैं उनको कहूँगा जिन्होंने मतलब हो सकता है हफ्ते भर पहले तैयारी शुरू की। काफ़ी लोग होते हैं जो एग्जाम आने पर जब एडमिट कार्ड प्रिंट हो जाता है उसके बाद ही उनको लगता है कि नहीं अब पढ़ना पड़ेगा जो है, क्योंकि कल एग्जाम है। तो अगर ऐसे लोग हैं जिन्होंने पहले ज़्यादा मेहनत नहीं की है तो वो स्टार्ट नाउ करें, अभी से स्टार्ट कर दीजिए आप प्रिपरेशन। अगर चाहते हैं आपके पास टाइम है तो अभी से शुरुआत कर दीजिए, ठीक है। और अगर पहले से पढ़ते हैं, पिछले तीन चार महीने से पढ़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत की है, फिर भी बात नहीं बनी है, एक पेपर फिर भी अटक गया है, तो मैं वैसे लोगों को ना एक दो महीने के रेस्ट करने की सजेशन देता हूँ। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अगर लगातार आप पढ़ाई पर ही फोकस रखेंगे ना, देखिए बैंक में नौकरी करने में, नौकरी करने के बाद में ज़्यादा टाइम ज़िंदगी के लिए बचता है नहीं, तो बेहतर होगा कि आप एक दो महीने जो है फैमिली है ना, फ्रेंड्स जो भी हैं, जिनसे भी मिलता है, जो भी है, लाइफ ज़रा सा <laughs> ज़रा सा किताबों से हट करके और यूट्यूब से हट करके ज़रा ज़िंदगी जी, जीने की कोशिश करिए। मैं इसलिए कह रहा हूँ एक दो महीने आप आराम करिए। सेम मेरे लिए भी है, अभी एक एक डेढ़ महीने में अभी फ्रेंड्स कुछ अवेलेबल नहीं करवाऊँगा, मैं आपको सही बता रहा हूँ, क्योंकि मैं भी पिछले अप्रैल से जो है लगातार लगा हुआ हूँ और मेरे पास मुझे भी ना बहुत थकान हो गई है, तो इसलिए एक एक आध महीने का रेस्ट मैं भी करूँगा, उसके बाद ही वीडियो आने शुरू होंगे फ्रेंड्स, ओके। तो सॉरी है उसके लिए, कुछ समय के लिए मैं आप लोगों से विदा ले रहा हूँ। अगर टेलीग्राम पे यूट्यूब पे मेरे रिप्लाई ना आए तो उसका मतलब समझ लीजिएगा कि मतलब अभी मैं थोड़ा सा रेस्ट मोड में हूँ। जैसे ही अवेलेबल होऊंगा उसके बाद में फुल फ्लेज हम आपकी हेल्प करेंगे फ्रेंड्स, ओके।
तो अगर स्टार्ट नाउ वाले हैं, मान लीजिए कि अभी से शुरुआत करना चाहते हैं तो उनको क्या करने की ज़रूरत है फ्रेंड? तो देखिए, अगर आपका सिर्फ बी एफ एम पड़ा हुआ है मान लीजिए, तो यूट्यूब की प्लेलिस्ट में जाइए और बी एफ एम का module A, module B, module D जो भी अवेलेबल है उनको देखना शुरू कर दीजिए फ्रेंड्स, ओके। और एक और बात कि जो जैसे अमरेश सर ने कहा कि मतलब वही है ना कि अमरेश सर या फिर रेंचो वाली बात हो गई कि मतलब सक्सेस के पीछे नहीं भागना है, हमको एक्सेलेंस के पीछे भागना है, ठीक है। हमको समझना है कि फॉरेक्स क्या होता है, जैसे डॉलर और रुपए का क्या कॉन्सेप्ट चलता है, ये चीज़ समझिए। लेटर ऑफ क्रेडिट क्या होता है ये समझिए, ना कि जो है रट्टा मार लीजिए कि अच्छा letter of credit negotiating bank इसे कहते हैं, डेफिनेशन रट ली, वैसा मत करिए, समझने की कोशिश करिए इसको, ठीक है। तो इस अगर आप समझने की कोशिश करेंगे तो दिन में दो से ज़्यादा वीडियो आप देख नहीं पाएंगे। तो अगर मान लीजिए दो वीडियो भी देखते हैं और अगले छः महीने में मान के चलिए आप सौ वीडियो तो बहुत आराम से देख सकते हैं, लास्ट के लास्ट एक महीने छोड़ दीजिए तो भी सौ वीडियो देखे जा सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको कॉन्सेप्चुअली क्लियरिटी लाने की जरूरत है फ्रेंड्स, ओके। तो आराम आराम से, मेरा जो कहने का मतलब है कि आप स्टार्ट नाउ करिए पर आराम आराम से देखिए, चीज़ों को समझते हुए चलिए, ठीक है, तो वो अच्छा रहेगा फ्रेंड्स, ओके। और जो रेस्ट करना चाहते हैं वो रेस्ट कर लें, रेस्ट करने के बाद में अपना जो है हमें ज्वाइन करें, ठीक है फ्रेंड्स। तो यूट्यूब की प्लेलिस्ट में जाइए, C I B with Ashok search करिए और वहाँ की प्लेलिस्ट में जाइए और जो है वीडियोज़ देखना स्टार्ट कर दीजिए। कई लोग हैं जो बोलते हैं सर अभी जे आई बी पास किया है, सी आई बी कैसे तैयारी करें। तो फ्रेंड्स देखिए, जो एकदम एकदम नए लोग हैं, मतलब जिन्होंने सी आई बी पहले नहीं देखा, उनके लिए बता दूं कि कुल तीन पेपर होते हैं। पहला पेपर ए बी एम का होता है, दूसरा पेपर बी एफ एम का होता है, तीसरा पेपर ऑप्शनल होता है, ठीक है। इसमें रिटेल, एच आर, I T बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। ये सब के लिए ए बी एम और बी एफ एम फिक्स होता है। A B M advance bank management होता है और B F M business finance management होता है, ठीक है। तो ये तीन पेपर होते हैं फ्रेंड्स जिनको आपको स्कोर करना होता है। पासिंग क्राइटेरिया होता है, टोटल मिलाकर के डेढ़ सौ नंबर लाने हैं और हर एक पेपर में मिनिमम पैंतालीस नंबर लाने होते हैं, ठीक है। तो ये पासिंग क्राइटेरिया होता है, जोड़ करके डेढ़ सौ आना चाहिए और मतलब डेढ़ सौ आ जाना चाहिए और हर पेपर में पैंतालीस से ज़्यादा होना, पैंतालीस या पैंतालीस से ज़्यादा ज़रूर होना चाहिए, ठीक है। तो ये पासिंग क्राइटेरिया होता है फ्रेंड्स। तो अगर आप नए हैं तो यूट्यूब की प्लेलिस्ट में मेरी जाइए और वहाँ पर जा करके A B M, B F M जो भी आपको वीडियो देखना है वो देखिए। अभी भी कुछ अगर डाउट आपके रह जाते हैं तो फ्रेंड्स कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, मैं एक अलग से सेपरेट वीडियो ला करके आपके वो सारे डाउट्स दूर कर दूंगा फ्रेंड्स, ओके। तो काफ़ी सारे लोगों ने मुझे जो है ऑलरेडी पेमेंट कर दी है, thank you so much friends. जो है पिछले कल से और आज तक बहुत सारे पैसे आए हैं, thank you thank you thank you thank you thank you, दिल से आप सभी को thank you है। और ये अगर आपको जब काफ़ी लोग इस इंतज़ार में है कि जब मेरी सैलरी बढ़ करके एक इंक्रीमेंट लग करके आएगी तभी हम देंगे, तो कोई बात नहीं फ्रेंड्स। जो है जब आपकी <laughs> सैलरी एक महीने का मतलब आपकी सैलरी जब बढ़ करके तीन चार हज़ार जो भी आए उतना जो है जब आ जाए आपके एक्चुअल खाते में, क्योंकि काफ़ी लोगों के खर्चे होते हैं फ्रेंड्स, मैं ये बात समझ सकता हूँ, हर किसी का अपना एकदम प्लान होता है। अगर साठ हज़ार रुपये आते हैं तो there is फुल्ली सेटअप कि हाँ ये साठ कहाँ जाने हैं। तो अगर नहीं मैनेज हो पा रहा है तो जब आपकी सैलरी एक्चुअल में बढ़ जाएगी, जब आपके पास वाकई एक्स्ट्रा पैसा वो आ जाएगा तो मुझे दे दीजिएगा, अगर आपका दिल करे। नहीं कर सकते हैं फ्रेंड्स तो कोई बात नहीं है, दिल से दुआएँ दीजिएगा, ठीक है, वो भी बहुत रहेगा अच्छा हमारे लिए। काफ़ी सारे लोगों का ये भी क्वेरी है कि सर अभी सी आई बी भी, जे आई बी भी कर लिया, सी आई बी भी कर लिया, what is next. तो नेक्स्ट में फ्रेंड्स देखिए, आई आई बी एफ कई सारे स्पेशलाइजेशन कोर्सेज करवाता है। उसमें जैसे आप एम एस एम ई पे कर सकते हो, इंटरनेशनल बैंकिंग पे कर सकते हो, ठीक है, डिजिटल बैंकिंग पे कर सकते हो, इस तरीके के कई सारे स्पेशलाइज्ड कोर्सेज करवाता है friends. K Y C M L पे करवाता है, ठीक है। तो अगर आप चाहो तो आप अपने आप को इनरोल कर सकते हो। इसकी फ़ीस मेरे ख्याल से बारह सौ, बारह सौ प्लस जी एस टी ऐसे करके होती है। इसको, इससे आपको कोई खास बेनिफिट बैंक में नहीं मिलेगा। मॉनेटरी बेनिफिट की मैं बात कर रहा हूँ, मॉनेटरी बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आपका कोर्स रहेगा तो अगर मान लीजिए कोई स्पेशलाइज्ड पोस्ट निकलती है, जैसे मान लीजिए आपने फॉरेक्स में कर लिया जो है स्पेशलाइजेशन, और अगर फॉरेक्स की कोई पोस्ट निकलती है और आप इंटरेस्टेड होंगे, आपका सर्टिफिकेट होगा, तो you will be eligible more than others, है ना, ये बेनिफिट हो जाता है। एम एस एम ई की कोई स्पेशलाइज नीड होती है या फिर के वाई सी की कोई स्पेशलाइज्ड पोस्ट आती है तो उस केस में आपको कंसिडर किया जा सकता है फ्रेंड्स। ये बेनिफिट होता है, मॉनेटरी बेनिफिट कोई नहीं होता है। मॉनेटरी बेनिफिट सिर्फ जे आई बी और सी आई बी का मिलता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो जिन्होंने पास कर लिया उनको CONGRATULATIONS है, अब आपकी सैलरी बढ़ गई है, नई बढ़ी हुई सैलरी को एंजॉय करते रहिए लाइफ टाइम के लिए, और मुझे thank you कह दीजिएगा। Thank you so much friends. जो है मैसेजों से <laughs> टेलीग्राम चैनल आप अगर ज्वाइन किए हैं तो आप देख ही रहे होंगे, इतने मैसेज हैं कि मतलब अब अटेंड करना मुश्किल हो जाता है। और सेम वही बात जो है आपके यूट्यूब पर भी लागू होती है friends. Thank you so much सभी लोगों ने, जिन लोगों ने मुझे अपनी सफलता को डेडिकेट किया फ्रेंड्स, उनके दिल से thank you बोलता हूँ। Thank you so much. मेरे चैनल के बारे में आप लोग ऑलरेडी स्प्रेड कर रहे हैं, मैंने देखा है यूट्यूब पे, व्हाट्सएप पे, जहाँ पर भी आप मौका पा रहे हैं आप लोग फैला रहे हैं। अभी पेपर ख़त्म हो गया, फिर भी पिछले कल में ही मेरे ख्याल से लगभग 500 नए सब्सक्राइबर हमने जोड़े हैं, तो ये इससे पता चलता है कि आप लोग बैठे नहीं हैं, <laughs> मैं मेरे लिए बहुत ज़्यादा प्रयास कर रहे हैं और ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। Thank you so much जो है आप सभी सिस्टर्स को, आप सभी ब्रदर्स को मेरी तरफ से दिल से धन्यवाद है। जिन लोगों ने पास कर लिया है, जिन लोगों ने नहीं पास किया है, एक आधे पेपर हैं, हमारे साथ बने रहें। <laughs> वो बोलते हैं कि सर अभी अभी आपकी आवाज़ और सुननी पड़ेगी, तो बिल्कुल सुनिए आप जो है। कई लोगों के कमेंट हैं सर कि मतलब अभी जब आप जब आप पढ़ाते हो तो फिर किसी, जैसे सी मॉड्यूल मैंने नहीं पढ़ा है तो काफ़ी सारे लोग सी मॉड्यूल पढ़ने ही नहीं गए। उन्होंने बोला कि मतलब <laughs> एक कमेंट था उसमें लिखा हुआ था कि मतलब जैसे दाल में नमक ना होना <laughs> उस टाइप की फीलिंग आ जाती है, तो मज़ा ही नहीं आता पढ़ने में, इसलिए हम पढ़ने ही नहीं जाते हैं। तो thank you so much friends. कई लोग लिखते हैं कि सर ना आपके पढ़ाने से एडिक्शन हो जाती है, मतलब सिर्फ आपसे ही पढ़ना है और किसी से पढ़ना ही नहीं है। हालत ऐसी है कि अगर मान लीजिए बुक के एक चैप्टर में चार टॉपिक हैं, मैंने तीन कवर किया है <laughs> तो वो एक टॉपिक भी कोई नहीं पढ़ना चाहता है। लोग कमेंट करते हैं सर ये वाला टॉपिक छूटा है, आप ही पढ़ा दो, मैं नहीं पढ़ूंगा। <laughs> तो thank you so much friends, इतना इतना विश्वास दिखाने के लिए, इतना सपोर्ट दिखाने के लिए, इतना प्यार दिखाने के लिए। Thank you so much friends जो है। तो ये वाले पॉइंट को ज़रा सा कंसीडर करिएगा अगर हो पाए तो। Thank you so much friends, all the best जो है सभी को आगे के लिए जो स्पेशलाइज्ड कोर्स करने की तैयारी में है CAIIB पास करके, और उनको भी ऑल the best हैं जो अभी फिर से जो है दोबारा तैयारी कर रहे हैं या फिर एकदम नए से तैयारी कर रहे हैं। Thank you so much friends, thank you, thank you, thank you.